hello students, next हम डिस्कस करेंगे Question 11 का पार्ट 3। देखो क्या कह रहा है ये, find the derivative of the differentiate function आपको जो गिवन है वो। तो इस बार आपके पास देखो फंक्शन क्या है, इस बार आपके पास टू टू फंक्शंस दे रखे हैं, five sec x plus four cos x। देखो sec x हमने लास्ट डिस्कस किया था, cos x का भी हमने लास्ट डिस्कस किया था। हम चाहे तो डायरेक्टली यहाँ पर पुट कर सकते हैं उन वैल्यूज को, बट हमें यहाँ पे यहाँ पर प्रूफ करना है पर्टिकुलर Question के लिए, तो पूरा निकालना पड़ेगा। F डैश एक्स जो है हमारे पास वो कितना है, f लिमिट, एक second, limit h tends to zero f x plus h minus f x upon में h, ठीक है। मतलब यही फंक्शन की वैल्यू जहां x लिखा हुआ है वहां पे आपको x प्लस h पुट करना है firstly. Limit h tends to zero five sec x plus h plus four cos x plus h, ठीक है, माइनस ये का ये फंक्शन वापस पुट कर दो, five sec x plus four cos x upon में h। अब आप यहाँ पे थोड़ा सा नोटिस करना, sec और ये sec इन दोनों के ना फाइव कॉमन आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, तो मैं इन दोनों के अंदर से जो है फाइव कॉमन निकाल लेता हूँ, मतलब इनको पहले साथ में लिख देता हूँ। चलो मैं five sec x plus h minus five sec x, ठीक है, और ये अपॉन में h इनके लिए, और दूसरे वाले के लिए देखो plus four cos x plus h minus four cos x upon में h। अब दोनों में डिफ्रेंशिएट करो इनको, है ना, तो इसको मैं अलग से निकाल लूंगा, तो फोर इसमें इस वाले में से पेयर में से फाइव कॉमन निकाल लिया मैंने, एच टेंड्स टू जीरो। क्या हो गया इसको, पेन को कैसे स्टॉप हो गया भाई तू, हाँ ओके, फाइव कॉमन निकाल लिया, कितना बचा देखो अंदर, यहाँ बच गया आपके पास sec x plus h minus sec x upon h, ठीक है। यहाँ भी ये चीज करो, लिमिट दोनों में डिफ्रेंशिएट कर दो, मतलब दोनों के लिए सेपरेट कर दो। Four limit h tends to zero cos x plus h minus cos x upon h। क्या हो गया इसको यार, चल ही नहीं रहा है, चल गया, ठीक है। अब आप देखो ये जो वैल्यू है सेपरेट, आपको ये सॉल्व करनी है, ये सॉल्व करनी। नेक्स्ट स्लाइड पर लिखता हूँ थोड़ा सा सफाई से। F dash x equals to, देखना आप क्या क्या बचा आपके पास यहाँ पर, five limit h tends to zero sec x plus h, इसके लिए मैं एच वन एच बाहर लिख रहा हूँ ना, केवल ये वाली वैल्यू देखो, ये सेक और ये सेक, इनके लिए मैं क्या लिख सकता हूँ, सेक की जगह वन अपॉन कॉस लिख सकता हूँ ना, तो मैं इसकी जगह लिख देता हूँ one upon cos x plus h minus one upon cos sec x के लिए क्या हो जाएगा कॉस एक्स। ओके नेक्स्ट देखो यहाँ पे plus four zero one by h cos x plus h minus cos x. ठीक है भाई, और देखो h tends to zero one by h, यहाँ पर एलसीएम ले लो, cos x minus cos x plus h upon में कॉस एक्स और कॉस एक्स प्लस एच। ठीक है, इधर देखो one by h cos x plus h minus cos x. अब मैं आपको कुछ Formulas बता देता हूँ यहाँ पर। Cos A minus cos B के लिए फॉर्मूला रहेगा minus two sine A plus B by two और sine A minus B by two. एक और फॉर्मूला रहेगा आपके पास कॉस ए माइन ए क्या ही कॉस ए प्लस बी के लिए रहेगा cos A cos B minus sine A sine B. ये ट्रिग्नोमेट्री के Formulas पढ़े ना आपने, अब इनका यूज करेंगे अपन, देखना यहाँ पर, मैं थोड़ा सा कलर डिफरेंट ले लेता हूँ। देखो five limit h tends to zero one by h, अब इधर देखो ये कॉस ए कॉस बी की तरह दिख रहा होगा आपको, है ना, cos A minus cos B की तरह। तो फॉर्मूला देखो minus two sine A plus B यानी कि x plus x plus h हो जाएगा यहाँ पे ये, ठीक है, divide by two minus two, फिर डॉट, फिर साइन ए माइनस बी यानी कि एक्स माइनस फिर माइनस फिर एक्स प्लस एच है, तो यहाँ पर भी माइनस लगेगा, यहाँ पर भी माइनस लगेगा, ठीक है। इसके डिवाइड में भी है क्या value, cos x cos x plus h, फिर ब्रैकेट क्लोज है, फिर ये प्लस वाली वैल्यू नीचे लिखनी पड़ेगी, यहाँ पे स्पेस नहीं है बिल्कुल भी, four h tends to zero, यहाँ फॉर्मूला लगाओ कॉस ए प्लस बी का, ये लिख दिया मैंने यहाँ पर, है ना, तो cos A cos B minus sine A sine B minus cos ये एक्स है ना, अब ध्यान से देखना है ना, थोड़ा सा लेंदी हो रहा है बट आ जाएगा समझ में आपको। देखो इस वैल्यूज के अंदर minus two sine x plus है, तो यहाँ से देखो एक्स से एक्स कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। अब आप थोड़ा सा गौर करना, ये जो माइनस टू है क्या मैं इसको एच के नीचे लगा सकता हूँ? बिल्कुल लगा सकता हूँ, क्योंकि एच के नीचे लगाने के बाद ही वैल्यू वापस से ऊपर लिखी जाएगी। भाई अगर कोई वैल्यू आपके ऊपर लिखी हुई है, है ना, तो मैं इस वैल्यू को one upon one by two लिखूं, चाहे टू लिखूं, एक ही बात है ना भाई, ये नीचे से टू ऊपर ही तो जाएगा। मैं ऐसा कर क्यों करूँ, अभी आपको जस्ट क्लिक करेगा देखना, इस फंक्शन के अंदर मैं नेक्स्ट वाली जो लाइन लिखूंगा देखना क्या होने वाली है। और देखो एक चीज, ये जो कॉस एक्स है ना, इसको मैं बाहर रख रहा हूँ, मेरे बाहर का मतलब यहाँ रख रहा हूँ क्योंकि ये कांस्टेंट है। क्यों कांस्टेंट है? बिकॉज ये एच टेंड्स टू चल रही है वैल्यू, तो कॉस एक्स क्या हो गया, एज अ कांस्टेंट वर्क कर रहा है मेरे पास, है ना। तो यहाँ पर देखो क्या हो जाएगा, ये f x equals to five upon में है ये ना, ये वाला कॉस एक्स क्या है अपॉन में, ये ध्यान रखना है ना, ये वाली वैल्यू क्या है अपॉन के अंदर चल रही है, तो मैंने इसको थोड़ा सा कॉस एक्स को बाहर रख दिया, अपॉन कॉस एक्स छोड़ो आप इसको। अब लगाओ limit h tends to zero, यहाँ पर रखने से भी कोई सेंस नहीं हो, वैसे भी जो है एच की वैल्यू इसमें पुट होगी तो इसमें होनी नहीं है मेरे पास। वन बाय एच, अब ये जो एच है ना एच, इसके लिए मैं क्या रख रहा हूँ, एच बाय टू कर रहा हूँ इसको, one upon h by minus two ऐसे लिख देता हूँ मैं इस वैल्यू को, देख रहे हो इस वैल्यू को मैंने ऐसे लिख दिया है। और ये वैल्यू किसके अपॉन में, इसके अपॉन में, इस पूरी वाली वैल्यू के, समझ रहे हो क्या कहना चाह रहा हूँ? बिल्कुल। तो यहाँ पर वैल्यू क्या बच गई देखो, sine two x plus h by two sine minus h by two, ये तो वैल्यू बची देखो इधर पीछे देखो फिर से, आ, ये माइनस टू तो मैंने इसके नीचे लिख दिया, तो मैंने इसको एच बाय माइनस टू लिखा। यहाँ देखो क्या है साइन, पीछे देखो एक्स और x two x plus h by two, और ये एक्स एक्स कट गया तो sine minus h by two, और नीचे ये वाली वैल्यू मैंने बाहर रख दी तो ये वैल्यू बची only cos x plus h, cos x plus h, ये वैल्यू है, ठीक है। ध्यान रखना ये वन अपॉन है और ये वैल्यू आपस में मल्टीप्लाई में ऐसे है, ये पूरा लाइन है ना, ऐसे है ये पूरा लाइन, ठीक है। ये एच तो बाहर था, ये माइनस टू जो ये वापस ऊपर करके वापस वही वाली वैल्यू बन जाएगी आपके पास, प्लस फोर, इस वाली वैल्यू को देखो, यहाँ देखो यहाँ कॉस एक्स और यहाँ पर भी कॉस एक्स, दोनों में से कॉमन निकाल दूँ कॉस एक्स, बिल्कुल निकाल सकते हैं कॉमन। तो ये four limit h tends to zero one by h, देखो मैं इस वाली वैल्यू और इस वाली वैल्यू में से कॉस एक्स कॉमन निकालूंगा तो क्या बचेगा, cos h minus one, cos x minus निकाला मैंने, कॉस एक्स मान निकाला तो कॉस एच माइनस वन, ठीक है। और यहाँ देखो माइनस साइन एक्स, ठीक है, ये वाला पॉइंट क्लियर है, ठीक है। अब मेरी बात सुनना, अब मैं क्या कर रहा हूँ, इनको थोड़ा सा सेपरेट करूंगा। अब मुझे यहाँ देखो मेरे पास एक फॉर्मूला होता है, एक फॉर्मूला रिकॉल कराता हूं मैं आपको यहाँ पर, limit x tends to zero, थोड़ा सा आगे से लिख देता हूँ, दोनों फॉर्मूले एक में आ जाएंगे फिर, है ना। Limit x tends to zero sine x upon x की वैल्यू तो होती है वन, ठीक है, and limit x tends to zero और one minus cos x by cos x, sorry one by cos x by x की जो वैल्यू रहती है ना वो अपने पास कितनी हो जाती है, जीरो। ये दोनों वैल्यूज को आप थोड़ा सा ध्यान देना। अब आप इन वैल्यूज से इसको कंपेयर करके देखो, जैसे मैं कंपेयर कैसे करूंगा, फर्स्ट वाले पार्ट को देखना मैं कैसे सजेस्ट करा देता हूँ। F dash x equals to five upon cos x, तो आप एज इट इज छोड़ो, डॉट लगाओ, limit h tends to zero. अब ध्यान देना, ये जो एच बाय टू है इसको मैं इसके नीचे लिख दूं सेपरेटली, मतलब मैंने साइन इस टू को दोनों के नीचे सेपरेट कर दो फिर से आप, तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, यहां से तो यहाँ टू कट जाएगा, तो यहाँ पे x plus h by two बचेगा, और डिवाइड में देखो क्या है ये कॉस एक्स प्लस एच, ठीक है, dot sine minus h by two upon में minus h by two, bracket close, plus four limit h tends to zero. अब यहाँ आप गौर करो थोड़ा सा, ये जो एच है पहली बात तो ये दोनों के नीचे सेपरेट जाएगा, है ना, इसके नीचे भी जाएगा और इसके नीचे भी जाएगा। यहाँ आप देखो ये जो वैल्यू है ना आपके पास, ये वाली जो वैल्यू है, इस वाली वैल्यू के अंदर मेरे पास क्या वैल्यू आनी चाहिए, वन माइनस होनी चाहिए। ये क्या होनी चाहिए, वन माइनस होनी चाहिए, ऐसे ही होना चाहिए ना भाई। अगर मुझे इसको इससे कंपेयर करना है, इससे कंपेयर करना है, देखो इससे है ना, इससे, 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 इससे कंपेयर करना है तो वन माइनस होना चाहिए, यानी मैं माइनस कॉस एक्स कॉमन ले लेता हूँ। क्या कॉमन ले लेता हूँ, माइनस कॉस एक्स ले लेता हूँ, ठीक है भाई ले लो। तो माइनस कॉस एक्स जैसे मैंने कॉमन लिया तो ये वन माइनस कॉस एच हो जाएगा, और इसके भी नीचे क्या है, एच है, है कि नहीं। ये एच जो है मैंने इसके नीचे मान लिया, अब इसके नीचे माना तो इसके नीचे भी मानना पड़ेगा, बिल्कुल मानना पड़ेगा, minus sine x sine h upon h, ऐसे ही तो है कायदे से ये, ठीक है। अब आप थोड़ा सा यहाँ फोकस करके देखो, मैं इसको फिर से लास्ट एक नेक्स्ट स्लाइड पर लिखता हूँ, एक बार इसको कॉपी कर लेता हूँ यार, है ना, एक सेकंड रुकना आप, ऊपर कर देता हूँ मैं इसको थोड़ा सा। हाँ, अब ध्यान से देखना आप, है ना।
एक सेकंड, यहाँ ब्रैकेट था, यहाँ ब्रैकेट, हाँ। अब देखो मैं क्या कह रहा हूँ आपसे, मैं ये कह रहा हूँ आपसे इसको पूरे को डिफरेंशिएट कर दो, अलग अलग कर दो पूरे को, पूरे को अलग अलग कैसे करेंगे देखो, लिमिट जो है सब में अलग अलग कर दो, कैसे, f dash x equals to five by cos x, ठीक है, इसके ब्रैकेट में ये लिमिट चलेगी पूरी, क्योंकि ये पूरे का कॉमन वैल्यू है, ये पूरे का कॉमन वैल्यू है। तो देखना limit h tends to zero for sine x plus h by two upon cos x plus h, ठीक है, यहाँ पे डॉट लगा हुआ है, फिर से डॉट लगेगा, limit h tends to zero sine minus h by two और minus h by two, bracket close, समझ में आया। फिर प्लस फोर पे आओ, प्लस फोर, अब ये फोर, ये लिमिट जो है वो इसके लिए भी अलग लग सकती है, इसके लिए भी अलग लग सकती है और इसके लिए भी अलग लग सकती है, तीनों के लिए सेपरेट कर दो पूरी को, समझ में आया, ठीक है भाई, करो तीनों के लिए सेपरेट कर दो इसको भी। फोर, आ, ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा वैसे, चलो ठीक है, आ, पहले जो है फोर लिमिट लगा दो इसके लिए ना, limit h tends to zero, यहाँ पर है माइनस कॉस एक्स, तो ये माइनस कॉस एक्स भी क्या हो जाएगा एक तरीके से कांस्टेंट हो जाएगा, तो मैंने बाहर लिख देंगे इसको, कोई दिक्कत नहीं है, ब्रैकेट, और फिर लगाओ dot limit h tends to zero one minus cos h upon h minus limit h tends to zero और sine x sine h upon h. अब आप मेरी बात सुनना ध्यान से, ये जो साइन एक्स है, ये जो आपके पास साइन एक्स है, ये भी एक साइन एक्स है, ये भी एक तरीके से कांस्टेंट है, ये भी एक तरीके से क्या है, कांस्टेंट है, और ये जो कॉस एक्स है ये भी एक तरीके से कांस्टेंट है। तो इस पूरी वैल्यू को मैं वापस से लिख रहा हूँ, ऊपर वाली वापस नहीं लिख रहा हूँ, है ना, नीचे वाली वापस से लिख के दिखा रहा हूँ आपको, थोड़ा सा डिफरेंस दिखे। ये फोर ब्रैकेट बनाया मैंने, देखो माइनस का कॉस एक्स, यहाँ से ये चला जाएगा बाहर, यहाँ से क्या चला जाएगा, ये बाहर चला जाएगा, तो केवल यहाँ पे वन बचेगा। वन लिखने का कोई सेंस नहीं है, चाहो तो आप इस वाली वैल्यू को यहाँ पे पुट कर सकते हो, चाहो तो आप इस वाली वैल्यू को यहाँ पे पुट कर सकते हो, ठीक है। Limit h tends to zero one minus cos h upon h. कहने का मतलब क्या है, ये जो पेयर था ना, इस, इस वाले पेयर के लिए अपने लिमिट जब लगाई तो माइनस कॉस एक्स को मुझे बाहर रखना चाहिए था, बट मैंने यहाँ पर सेपरेटली आपको दिखाने की कोशिश करी है कि ये कॉस एक्स जो है ऐसा कांस्टेंट है, तो ये बाहर ही रहेगा आपके पास, ठीक है। तो माइनस कॉस एक्स आपने बाहर रखा, केवल इसी के लिए हम लिमिट लगा सकते हैं, ठीक है, केवल यहाँ तक के लिए। अब देखो यहाँ पर साइन एक्स कांस्टेंट है, तो मैंने माइनस साइन एक्स को बाहर रखा और limit h tends to zero, और यहाँ पर जो आया है साइन एच अपॉन एच। अभी अभी मैंने आपको पीछे चीज डिस्कस करी थी, क्या डिस्कस किया था? देखो इस वैल्यू को देखो, आप थोड़ा सा गौर करो इस वाली वैल्यू को, ये वैल्यू क्या है, साइन एक्स अपॉन एक्स वाली वैल्यू है। इस वाली वैल्यू को गौर करो, ये भी वही वैल्यू है। इस वाली वैल्यू को गौर करो, इसका वैल्यू का आंसर कितना है, जीरो है। समझ रहे हो आप क्या कहना चाह रहा हूं मैं आपसे? ये वाला वैल्यू मैंने वापस से लिखा है, ये वाला वैल्यू नहीं लिखा है क्योंकि स्पेस नहीं था। अब फाइनली मेरा काम क्या है यहाँ पे, फाइनली मेरा पॉइंट्स है यहाँ पे, जो जो वैल्यू जीरो है उनको जीरो पुट कर देना। कैसे, आ जाओ नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं अपन। अब लास्ट आप क्या इसको थोड़ा सा एक साथ ऐसे कॉपी कर लोगे ना इसी स्टेप्स को, तो आपको बार बार आगे पीछे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब देखो five upon cos x, five upon cos x, यहां पर देखो ब्रैकेट। अब देखो अगर मैं इसमें लिमिट लगा देता हूँ, एच टेंस टू लिमिट लगा दो, एच टेंस टू जीरो, तो ये वैल्यू तो जीरो हो जाएगी, तो यहाँ साइन एक्स और ये वैल्यू भी जीरो हो गई, तो ये sine x upon cos x बचा यहाँ पर। क्या बचा यहाँ पर, sine x upon cos x बचा। गॉट it. Dot इस पूरे की वैल्यू मैंने आपको अभी पीछे बताई थी, देखो इस पूरे वैल्यू की मैंने वन बताई थी, इसकी जीरो बताई थी, है ना। तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी, ब्रैकेट क्लोज, प्लस फोर, इस पे आ जाओ प्लस फोर पे, यहाँ माइनस कॉस एक्स है बट इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी, यहाँ माइनस कॉस एक्स है बट इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी, यहाँ माइनस साइन एक्स है और इसकी वैल्यू वन हो जाएगी। समझ में आया कुछ? Finally five upon cos x dot, यहाँ कितना बचा, टेन एक्स प्लस फोर, ये वैल्यू जीरो साइन एक्स। और थोड़ा सिंप्लीफाई करें, कॉस एक्स को ऊपर लिखते हैं तो क्या लिखते हैं, sec x dot tan x, और इसको माइनस फोर साइन एक्स, ये आपके पास एफ डैश एक्स आ गया डेरिवेटिव। अब आप याद करो अपन ने सेक एक्स का जो डेरिवेटिव निकाला, तो जो शुरू वाले आपके फर्स्ट सेकंड वाले जो पार्ट है ना, वो एक बार देखो आप, उसमें अपन ने ये देखा था कि सेक एक्स का जो होता है वो sec x dot tan x होता है डेरिवेटिव, और कॉस एक्स का जो होता है वो माइनस साइन एक्स होता है। मतलब पिछले वाले दोनों का एक साथ इसने यहाँ पर सेट करके दे दिया Question आपको। समझ में आया कुछ? शानदार Question है, मान के चलो इंपॉर्टेंट भी है लास्ट वाले पार्ट्स में। हो सकता है आपके टीचर्स वगैरह जो यहाँ से Question पुट कर ले, क्योंकि जो डेरिवेटिव का फर्स्ट वाला प्रिंसिपल रूल है उसमें सबसे कॉम्प्लिकेटेड वाले Question यही लगने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्री यूज होती है और वो फॉर्मूलाज बच्चे बहुत ज्यादा स्किप कर जाते हैं या भूल जाते हैं किसी भी तरीके से, ठीक है। तो आप उन फॉर्मूलाज को जरूर रिकॉल कर लेना, उनके बिना सॉल्व नहीं हो पाएंगे ये, ओके। तो नेक्स्ट हम देखेंगे फोर्थ नेक्स्ट वाले पार्ट में। यहाँ तक समझ में आ गया तो ठीक है, नहीं समझ में आया तो डाउट है तो कमेंट्स में कर दो या फिर मेल कर दो मुझे gajvakra academy at the rate Gmail dot com पर, अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा इसके बारे में आपको जो भी है, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे फोर्थ नेक्स्ट केस में।